हेलो गाइस, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ Akhbar Bani Gossip में। तो चलिए आप लोगों को बताते हैं कि इस हफ्ते कौन कौन नॉमिनेट हो चुका है। अभी नॉमिनेट हुआ है तो मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो आप लोगों से सवाल तो पूछूंगी कि भाई इनमें से आप किसको वोट करेंगे। मुझे पूरे नाम जानने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना किसको सपोर्ट कर रहे हो। आ, सबसे पहले एलविश जो है वो नॉमिनेट हो चुके हैं, ये मैंने अपनी वीडियो के ज़रिए बता दिया आपको। फिर जो है आशिका, भाई इसको तो होना ही था और मुझे ऐसा लगता है कि डेफिनेटली आशिका जो है इस हफ्ते जाने वाली है, because वो नहीं बिग बॉस मटेरियल नहीं है देखा जाए तो। आपका क्या कहना, आपका अलग कहना हो सकता, कह सकते हैं। फिर आते हैं जदादिद। जदादिद भी नॉमिनेट हो चुके हैं, जो कि आज तक नॉमिनेट नहीं हुए थे। अभी देखना ये होगा कि जदादिद को नहीं, पहले भी नॉमिनेट हुए हैं, हाँ हाँ शायद नॉमिनेट हुए हैं, अभी फिर से नॉमिनेट हुए हैं शायद, क्योंकि मैंने वोटिंग ट्रेंड बनाया था तब उस वक्त मैंने परसेंटेज बताए थे। जदादिद और फिर अविनाश, अविनाश भी नॉमिनेट है, होने ही थे क्योंकि बिग बॉस ने इनको करना ही था नॉमिनेट, इसीलिए तो ऐसे लोगों के हाथ में दिया जो लोग इसको नॉमिनेट करें। जिया का शॉकिंग था, जदादिद ने जिया को नॉमिनेट कर दिया। जिया देखना चाहती थी कि जदादिद ऐसा एक्शन लेता है या नहीं लेता, पर अभी जिया जो है काफ़ी आराम से है। अभी जिया क्या क्या सुनाएगी जदादिद को, क्या क्या बातें होगी उसके बाद, वो सब चीज़ें मैं अपने वीडियो के ज़रिए आप तक गॉसिप करती रहूँगी। फिर आती है फलक, यानी कि Fukra Insaan ने फलक को नॉमिनेट कर दिया है। और अभी आप लोग बताइए कि भाई एलविश, आशिका, जदादिद, अविनाश, जिया, फलक में से आप किसको वोट करेंगे और किसको बचाते हुए बचाना चाहते हैं, और कौन आपके अकॉर्डिंगली होगा घर से बेघर और कौन होगा मेरे अकॉर्डिंगली, मैंने बोल दिया है। और वोट मैं यहाँ पर किसको करूँगी, एलविश को करूँगी। बस, क्या है आपका कहना? इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।